पुलिस को बड़ी काम्यावी मिली है दरसल मुंबरा पुलिस को जानकारी मिली थी कि रेती बंदर पार्सिक सरकल के पास कुछ लोग एक अलग परजात की दूरलभ बिल्ली की खाल बेचने के लिए आने वाले हैं ऐसी जानकारी डिटेक्शन प्रांच के संजय गलवे को मिली इसके बाद मुंबरा पुलिस के स्टेशन के वरिट पुलिस दिरिक्शर मधुकर कड ने वन अधिकारी पीवी कुंडाल कर के साथ एक टीम तयार की और जाल बिछा कर अमीद गाडन होटल के पास शाम छे बजे तीन लोग हरे रंग के बैग लेकर पहुंचे और पुलिस को इनकी हरकत संदिक लगी और इन तीनों को पकड़ कर तलाशी ली गई इनके पास से अलग दुरलख परजाती की बिल्ली की खाल बरामत की गई जिसकी कीमत 40 लाफ रुपे बताई जा रही है इन आरोपियों को पकड़ने में टीम के वरिष्ट पुलिस निरिच्छक मधुकर कड उपनिरिच्छक संजे गलवे सुदामा पिसे अमोल यादो तुसार पाटिल उमेश राजपूर भुसर खेरनार सुनिल बात मारे वा पीवी कुंडाल कर कुमिली है आरोपियों के नाम विक्रम तुका राम जादो 40 वर्सी है जो नेरूल का रहने वाला है बाद क्रिच्छन सोनू जोगले वनचास वर्स जो भिमंडी का रहने वाला है तो महीं अनिल संपत घाणगी 45 वर्स जो 17 का रहने वाला है मुम्रा पुलिस स्टेशन के वरिष्ट पुलिस निचर्ट मधुकरकर ने क्या जानकारी दी है आपको सुनाते हैं सट क्या आज पकड़ा गया यहां पर जो दिनांग आट 29 को कल मुम्रा पुलिस्टेशन के डिवी के पीएसा एक्स्त्री संजाई गळवी और उनको टिंग को जानकारी मिली थी कि तीन लोग खवले मंदर उसको इंग्लिश में पैंगोलीन काते हैं उसके खवले जो उपर का पाट रहता है वो बेचने को रेती मंदर की परिसर में आने वाले उस इससाब से उन्होंने ट्रैप करके नेराबर 40 लाग के खवले जब किया हुआ है उनके खिराब फोरेश्ट पहले भी क्या इन लोगों का ऐसा कुछ यहां पर आपने उसमें हो जाए लेकिन इसमें हमने जो जो लोग लिप थे वो सभी आरिश्ट किये हुए पुलिस ने तीनों आरूपियों पर 2,1,16,9,49,49,49,49 के तहट मामला दर्ज कर इन है कोट में पेश किया है कोट ने तीनों आरूपियों को दो दून की पुलिस हिरासत में भेज दिया है तमाग खबरों को जानने के लिए देखते रहे प्रहाटेंग्स ताजा तन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें